इद आने वाली थी और सभी लोग चांद के निकलने का इंतजार कर रहे थे। लेकिन काफी इंतजार के बाद भी जब चांद नहीं निकला तो सभी उदास हो गए। किसी को नहीं पता था कि चांद कहां है। आखिर चांद के साथ क्या हुआ ये जानने के लिए देखते इद पर चांद की चोरी। इद का त्योहार नस्दीक था। पूरे चांद नगर में रौनक थी। सिवयों, मावों और खाने पीने की चीजों से बाजार भरे पड़े थे। और ते बच्चे सब खरीदारी कर रहे थे। भाया, वो हरी वाली चूडी दिखा ना। ये लो ब गोल्डन कलर वाली चूडी ले लो। हाँ शिरी, मैं ये हरी वाली और तेरे लिए लाल वाली, दोनों चूडिया ले ले लेती हूँ। चारों तरफ खुश्या ही खुश्या थी। लोग ईद के जश्न की तयारियों में जुटे हुए थे, लेकिन हर बार की तरह इस बार भ लेकिन नवाब सहब और उनकी बेगम नगमा को एक ही बात का दुख था। उनका इकलौता बेटा हैदर जन्म से ही एक मंद बुद्धी बच्चा था। शुरू-शुरू में तो किसी को कुछ समझ नहीं आया। लेकिन जैसे जैसे हैदर बड़ा होने लगा, उसकी हरकते सा तो लंद धीरे धीरे और बिगड़ता जा रहा था, अब हैदर पास साल का हो चुका था। बेगम अपने इगलौते बेटे की यह हालत अब मुझसे देखी नहीं जाती। मेरा भी यही हाल है, जब भी मैं उसे देखती हूँ मेरा करेचा फट जाता है, ना जाने हमारे अन्याय क्यों किया, तब ही नवाब साहब का वफादार नौकर शम्शेर वहां आता है, और नवाब साहब से कहता है, अपने सब जगा छोटे मालिक का इलाज करा लिया, देश-विदेश के डॉक्टरों ने भी नाउमीदी ही दिखाई, अब बेरी एक छोटी सी गुजारि बोलो शम्शेर, चैर के बाहर जंगलों में एक बहुत पहुचे हुए फकीर आये हैं, और वहीं अपनी जोपडी बना कर रह रहे हैं, सुना है वो बड़ी से बड़ी बीमारी भी ठीक कर देते हैं, आप छोटे मालिक को लेकर वहां चलिए, अल्ला ने चाहा तो इस बार आ जाने को राजी ही नहीं थे, लेकिन मा का दिल कहा मानता, नगमा बिगम ने जैसे ही शमशेर की बात सुनी, वो नवाब साहब से फकीर के पास चलने की जिद करने लगी, चलिए न, एक आखरी कोशिश और कर लेते हैं, शायद हमारा हैदर ठीक हो जाए, मुझे हैदर के चलने की तैयारी करो, उसी रात नवाब साहब अपनी बेगम और अपने इकलौते बेटे हैदर को गाड़ी में लेकर फकीर के पास पहुँचे, शमशेर भी उन लोगों के साथ था, जब चारों फकीर की जोपड़ी में पहुँचे, तो ने देखते ही फकीर ने कहा, तोट नाम जान कर अब कुछ नहीं हो सकता, जल्दी बच्चे का इलाज करना होगा, नहीं तो इसकी जान भी जा सकती है, तो आप इलाज शुरू कीजे बाबा, हम आपको पैसों में तॉल देंगे, इसका इलाज साधारन नहीं है, इसे चांद का चून खिलाना होगा, चांद का हाँ, चांद का चून, लेकिन चांद का चून कैसे मिलेगा बाबा, चांद तो आसमान में है, चांद की चोरी करनी होगी, चांद की चोरी की बात सुनकर सब हैरान रहे गए, अब नवाब साहब से चुपने ही रहा गया, लेकिन चांद की चोरी कैसे होगी, और चांद की च जैदाद दे देंगे आप बस हमारे बच्चे को ठीक कर दीचे ये क्या कह रही हो बेगम हमारे लिए हैदर से बढ़कर कुछ भी नहीं है आप मान जाएए बाबा ने आधी जैदाद ही तो मागी है बेगम के आगे नवाब सहब कुछ नहीं बोल पाए बाबा आप चांद की चोरी करेंगे कैसे इद से ठीक एक दिन पहले चांद की चोरी होगी और इद वाले दिन बच्चे को चांद का चून खिलाना होगा तब ही बच्चा ठीक हो पाएगा बाबा दो दिन बाद ही इद है मैं कल राद चांद की चोरी करूंगा लेकिन उससे पहले दस लाख रुपए भिजवा देंगे। अपनी जोपडी से बाहर निकला और आस्मान में चान्द की ओर देखकर कुछ बुदबुदाने लगा। और तभी अचानक चान्द बहुत छोटा होता गया। और हसते हुए बोला। मैंने चान्द की चोरी कर ली अब इसका चून बनाऊंगा। उस रात फकीर सो गया। अगली सुबह वो कागस की पुडिया में चान्द लेकर नवाब साहब के घर पहुचा। नवाब साहब मैंने चान्द की चोरी कर ली है। अब परसो यानि इद वाले देन इसका चून बनाऊंगा और तब आप चान्द का चून छोटे नवाब को खिला देना। तब तक इस चान्द को अपनी हवेली में सुरक्षित रख लो। फकीर की बाद सुनकर नवाब साहब की बेगम ये सोचकर बहुत खुश हो जाती है कि अब उनका एकलौता बेटा हैदर ठीक हो जाएगा। नगमा बेगम फकीर के हाथ से चान्द लेते हुए कहती है। हाँ बाबा हम इस चान्द को छिपा कर रख लेंगे और परसुई से लेकर आपके पास आ जाएगे। ठीक है। फकीर वहाँ से चला जाता है और नवाब साहब की बेगम नगमा चान्द को छिपा कर रख देती है। उस रात सारा शहर ईद का चान्द देखने का इंतजार कर रहा था लेकिन चान्द तो दिखा ही नहीं दिया। सबी घरों में औरते बच्चे टक्टकी लगाए आसमान की तरफ नहीं हारते रहे कि चान्द दिख जाए। चान्द कहीं नजर नहीं आ रहा लग रहा है अल्ला ताला हमसे नाराज है इसलिए चान्द को हमसे चिपा कर कहीं दूर भेज दिया है। ना जाने ईद कैसे मनेगी। सभी लोग रात भर जाक कर चान्द का इंतजार करते रहे लेकिन चान्द नहीं निकला। निकलता भी कैसे। चान्द तो चोरी हो चुका था। दूसरे दिन छोटे नवाब यानि हैदर ने अपनी माँ को चान्द शिपा कर रखते हुए देख लिया था। हैदर ने उस कागस की पुडिया को खोल कर उसमें से चान्द निकाल लिया। चान्द में से आ रही तेज रोशनी हैदर को बहुत अच्छी लग रही थी। वो चोटे से चान्द को लेकर घर के तैकाने में चला गया और कोई खिलोना समझ कर उससे खेलने लगा। थोड़ी देर के बाद नवाब साहब की बेगम हैदर को ढोड़ने लगी। हैदर? हैदर? अरे शमशेर तुमने हैदर को देखा? हैदर कहीं नहीं मिल रहा और वो चान्द भी अपनी जगह से गाइब है। आज चान्द और हैदर को लेकर फकीर बाबा कहा जाना है? मालकिन मैंने चोटे नवाब को कहीं नहीं देखा। इतने में नवाब सहब भी वहाँ गए। उन्होंने फॉरण हैदर को अपनी गोद में उठा लिया और चान्द को अपने हाथों में ले लिया। नगमा बेगम चान्द और हैदर को लेकर तैखाने से बाहर आने लगी। इतनी देर में हैदर मा के हाथों से चान्द चीनने की कोशिश करने लगा। छीना चप्टे में नगमा बेगम के हाथ से छूट कर चान जमीन पर गिर गया। तब तक नगमा बेगम तैखाने से बाहर आंगन में आ चुकी थी। फिर क्या था। चान फॉरण आसमान की तरफ चला गया। और बड़ा होकर अपनी जगा पर जाकर टिक गया। ये देखकर नगमा बेगम बहुत दुखी हो गई। तब ही वहाँ नवाब साहब और शमशेर भी आ गये। चान तो वापस आसमान में चला गया। हमारा हैदर अब कभी ठीक नहीं हो पाएगा। तब ही पीछे से एक आवाज आई। हैदर जरूर ठीक होगा। वो आवाज नवाज चान नगर के निवासी बहुत खुश थे लेकिन फकीर बहुत हैरान हुआ। ये चान आसमान में कैसे दिख रहा है अगर इसके रोशनी मुझ पर पढ़ गई तो बड़ी मुसिबत हो जाएगी। खुद की चोरी किये जाने के कारण चान बहुत गुसे में था और चान से न अमीद में नवाब साहब के घर भी इद मनाई गई। इद के बाद सभी लोग हैदर को लेकर अमेरिका चले गए। जहां इलाज के बाद हैदर पूरी तरह से ठीक हो गया, और नवाब साहब की आधिप्रॉप्रॉट